अब बिजली पानी जब फ्री दिना और वापिस लेने की कारवाई शुरू हो चुकिए यह आप लोग अच्छी तरह से समझ लें रातो रात इनका घर छीन लिया इंसे परिवार समयती ने सडक पे फेक दिया ये है इनका संगर्श इस ठक को जेल भिजवाएंगे बानी प्रताब जी ये केश रिवाल जी के लिए कह रहा हूं सीधा सीधा बड़ा ठक भी दिल्ली में जोटा ठक भी दिल्ली में और पूरे देश को ठकने की स्कीम बना रहा है ये आप मिशन सेव कॉंस्टिटूशन का नाम पड़ रहे हैं उपर मिशन सेव कॉंस्टिटूशन ये है कि हमारे देश के मालिक हमारे देश की अवाम जंता है और बाकी सब प्रदाम मंत्री, मुख्य मंत्री, सरकारी अधिकारी, जज़ और ये प्रेस भी आपकी जंता की नौकर है मगर आज नौकर जब मालिक बन बैटे हैं और मालिकों को नौकर बनाने की घुलाम बनाने की पूरी साजिस चल रहे हैं इस समिधान को खतम करके मनुस्रीती लागू कराने की साजिस चल रहे हैं मनुस्रीती लागू कराने का मतलब है कि रामन चत्रिय वैश के अलावा किसी को ना पढ़ने का अधिकार, ना लिखने का अधिकार, ना प्रोपटी रखने का अधिकार, ना बिजनेस करने का अधिकार, ना वोट देने का अधिकार, ना सड़क पे चलने का अधिकार, ना पानी पीने का अधिकार सड़क के, जो common प दूक्टर भीवराओं मेटकर ने इतनी खुर्बानियां देकर बनाया था इंसाथ और बराबरी कायम करने के लिए हम सब को देश का मालिक बनाने के लिए यह Mission Save Constitution बनाया गया है और इसमें सबसे एहम बात यह है कि जब देश के मालिकों को आम नागरिकों को कोई परेशानी कोई तकलीव कोई दुख अपने घर के अंदर होता है कोई पुलीस रेड करती है ना जाई तंग करने के लिए, MCD तंग करने के लिए और आज जो भी यह जो शूस बनाने वाले लोग हैं और जो शूस बेचने के लिए जो फड़ी लगाते हैं, उन्होंने अपनी अभी परिशानी रखी, उस पर मैं भी एक मिनित में आँगा, इन लोगों को पुलीस तंग करने जाती है ये सब खैर कानूनी है, अपराज है, गैर कानूनी तरीके से देश के मालिकों को तंग करना अपराज है तो देश के मालिकों को उनके घर पे जाके, उनके काम करने की जगाब पे जाके, मदद करना मौके पे, जब आप लोगों के साथ ज्यात्ती और जुल्म हो रहे हैं ये काम है Mission Safe Constitution, सबसे पहला सबसे महर्वकून, उसके अलावा, जैसे डॉक्टर वितू की नौकरी चील ली गए, या अभी नौकरियों में इंटर्व्यूज हो रहे हैं और हमारे लोगों को NFS जो मेरे मुझे निकला था तब लग, not found suitable, यानि कि आप इस लायक नहीं हो, एक्जाम दे के आए हो, पास हो के आए हो, पिएश्टी कर लिए, नमबर सबसे ज़्यादा आएं, लेकिन इंटर्व्यू में हो क्योंकि, एक महाभारत की कता है ना, वो द्रोनाचारे, जिन्न लोगों ने एक लव्य की कता, आप लोगों ने सुनी है ना, तो इंटर्व्यू लेने में एक लव्यों के अंगूटे काटे जा रहे हैं, सबसे ज़्यादा काबिल होने के बाद, NFS, यानि कि आप काबिल नहीं, यह कहके निकाला जा रहा है, तो Mission Safe Constitution का काम है, मौके पे पह लोग कर रहे हैं, इसलिए कि आपको किसी नेता और अभिनेता की ज़बरत ना पड़े, किसी MP MLA के पास जाके हाथ ना पहलाना पड़े, और किसी MP MLA और कॉर्परेटर के जूटे वादों में ना आसके के 15 लाग दूँगा, मैं आम आदनी हूँ, मैं अपनी गाड़ी में चलूँगा, मैं ब्रश्टा चार नहीं करूँगा, मैं अच्छी शिक्षा दूँगा, मैं बिजली पानी प्री दूँगा, अब बिजली पानी जब फ्री थी ना और वापिस लेने की कारवाई शुरू हो चुकि यह आप लोग अच्छी तरह से समझ लें, फोन करतना पड वापिस लेने का, महिलाओं के लिए जो बसों में फ्री है ना उसका भी आप लोग कुछ दिन में देख लोगे, वो भी वापिस ले लिया जाए, तो असली सोलुशन यह है कि आप इन जूटे वादे, जूटे नेताओं के चुंगल से निकलो, सबसे बड़ा चुंगल में क यह मजबूरी में काम पड़ता है, पुलीस तंग करती है, कॉर्परेशन वाले तंग करते हैं, तो उस काम के लिए भानु प्रटाप जी यहां मौजूद हैं, हम मौजूद हैं, और हम सबसे ज़्यादा तो, और मैं यह भी कहूंगा, यह नेशनल रोकर्स फेडरेशन के त पोई जी एक मिन्ट स्टेज पर आजाएं यहां पर, यह लोग मौजूद हैं, अब एक्जामपल में देए रहा हूं जिसके अभी आप आजाएं यहां तो अगर आपको पुलीस तंग करती है, तो यह लोग हैं हम लोग हैं, पुलीस अगर आपको आपके धेले को उटाती ह तो वो अपराद है, मैं साफ तोर पर कह रहा हूं आपसे, वो अपराद है, कानूनी जुर्म है, अगर आपके धेले को कोई उगली लगाता है, पुलीस वाला या कॉर्परेशन का आदमी, जब तक के सर्वे नहीं हो जाता, जब तक के आपको जगा नहीं दे दी जाती, तो आपकी जहां मर्जी आए, रोड के उपर, साइड में, आप लोग लगाएं, कोई आपको उगली लगाएगा, तो हम लोग हैं उसको जेल बिजवाने के लिए, और मैं इससे बड़ी बात कोई नहीं बोलना चाहते, मैं खुले आम चलेंज कर रहा हूं आपकी पुलिस ताने वालों को सीधा-सीधा, यह अपराद है, अपराद है, पुलिस वाले और कॉर्परेशन वाले यह अपराद ना करें, वरना हम उन्हें जेल बिजवाएंगे, यह मैं बता रहा हूं, वार्निंग दे रहा हूं, बारत के समिदान के तहक, कानून पास किया है पार्लिमिंट न उस पार्लिमिंट के कानून के हिसाब से, आप लोगों को अपना जो खेला लगाने की पूरी इजासत है, जब तक के आप लोगों का सर्वे होके, आपको जगा नहीं दिलवा दी जाकी, और इसलिए, प्रधान मंत्री ने, दस दस अदार का लोन दिलवाने के लिए, आपको मिल सकते हैं, किसी को मना नहीं है, तो इसका मतलब आप भारत देश का पैसा आपको दिया जा रहा है, ठेला लगाने के लिए, क्योंकि आप कानूनी काम कर रहे हो, और जो पुलीस वाले और कॉर्परेशन वाले आपके, आपको उठाते हैं, और अगर आपका माल भी ले जा कम से कम, साथ साल और दस साल है, और वा पुलीस वाले साथ साल और दस साल के लिए, जेल जाने के लिए, तैयार हो जाएं, अगर ये हरकत करेंगे तो, लेकिन उसके लिए, आपको इन लोगों की मदद करनी पड़ेगी, ये लोग, आपकी लड़ाई, आप से आगे आके करते हैं, और हम लोग इनके साथ हैं, मैं और भानु प्रताब जी और हमारे दूसरे वकील साथी, आपके साथ संगर्ष करने के लिए, आपके साथ लड़ने के लिए तैयार है, ये हम वाला कर रहे हैं, लेकिन ये लंबी लड़ाई है, ये ज़्यादा मुश्किल हैं, किस लिए, वोट देना तो सबसे आसान काम है न, उसके लिए तो पुलिस की लाठी निखा रही जैसे हमारे भाई खाते हैं, ये पुलिस की लाठी भी खाते हैं, आप लोगों के लिए खाते हैं, आप लोगों के लिए खाते हैं, आप लोगों के लिए खाते हैं, आप बहुत लोगों ने प्रदशन किये तो ठक ने तो ठक लिये आपको लेकिन ये लोग जनरेली आपके लिए फ्रदशन कर रह exists दे खार है यह जेल भी जा रहे है ये काम मुश्किल करने को तैयार है आप लोग क्या हम लोगों की कहने से वोट देने को तयाम नहीं हो जाओ आपको किसी को भी वोट दे के आज तक कुछ मिला यह बिजली फ्री केजरिवाल साथ ने फॉरी नामें ठब इनी को कह रहे देख ना चठाग में गलती से केजरिवाल जी नाम निकर या ठब में अपनी जेव से या अपने पिता जी की पैसे दिया है ठब कह रहा है मैं बिजली दूंगा फ्री आपके पैसे हैं अभी डॉक्टर लितुन ने बताया ना वह तो ऐसी समाज के पैसे हैं जो ठब जो है जिसके लिए बिजली और पानी प्री कर रहा है वहां से चुराके गरीबों को दे रहा है और वह भी विड्रो अपनी वालियों को दे दिये ठीक है तो ठब मौदे हम 10 रुपर में हमारा पेट नहीं बढ़ रहा आपका पेट भी नहीं बढ़ रहा अब हम सारा का सारा गरीब लोगों से भी बिजली के भी पैसे लेंगे और आपस में बाट लेंगे यही हो रहा है और एक और बहुत माठग में एक ठग का उसके उपर तो अभी इंजाम भी साबित नहीं हुए वो जेल में त्यार में बैठे यह कह रहा है कि एक माठग के मंत्री ने मुझसे 60 क्रोड रुपे ले लिए तो ठादोने की कोई सर्टिफिकेट बाकी है आप लोग न्यूस पर लेना मैं किसके बारे में कह रहा है कुछ लोग मेनत भी करें ना तो हमारा काम सबसे आसान हो जाता किसी ने आपका कोई काम नहीं को आप अगर हमारी खुर्बानियों को अगर आप यह समझते हो हम सब ल सब्सक्राइब के लिए अपनी जान हतेली पे रेके लड़ाई लड़ रहा है आपको यह असा लगता है मांदारी से तो हमारे कहने से बोर्ट देना चुरू करो यह डी सी कपिल सावियां बैटे हैं यह भी जेल गए हैं इनकी भी इंजीनियर साब हैं इनका गुना यह था क कि यह वह माठक के चक्कर में आगें मैं तारे विजली की जो फ्री कराने की जो स्कीम दीए ना यह इनी का गुना है दीसी कपिल साथा दरा देख लीजे इन्होंने यह स्कीम सिखाई माठक को माठक ने इंसे स्कीम समझ लेकिन इन्होंने कहा कि मेरे विजली करमचारियों के हक तुम्हें देने पड़ेंगे तो ठगों का काम तो लेना होता है देना तो होता नहीं है उस चक्कर में इनका घर रातो रात एकी रात में चीन लिए आगा आपका घर अपने परिवार समय इनका सारा पूरा घर जबरदस्ति गुंडों ने आके सरकारी जो गहर कानूनी काम करते हैं रातो रात इनका घर छीन लिए इंसे परिवार समय तिने सडक पे फिख दिया ये है इनका संगर्ष दूसरा इनका संगर्ष ये है कि उसी महाठ्थक के खिलाब इन्होंने एक एफायर भी करा रखी है मतलब कंप्लेंट कर रखी है जुडिशरी भी तो हमारी माशालला ही है ना कि उसने एक देवनी नाम का वो है विदान सबा रिजर्व वो एक रिजर्व कॉंसिट्वेंसी ह वहां से एक नॉन रिजर्व विक्ति क्यों सीट देके जितवा दिया धोका दड़ी करके जिसमें ये कार नकली सार्टिफिकेट लगा के ऐसी सार्टिफिकेट लगा तो महाठ्थकों के ये काम होते हैं और उनकी कॉंपेटिशन ठगी करने में हमारे माननिये जो उपर अज मकरकी ठगी कर सकता है का मावPछ साहब कर नाम तो सब लेते हैं सा जोट लगा के लोगों के साथ ध üzरू करते हैं लेकिन बाबा आ साथकिया आ Says जोबाग्ध तो उसको धमकी दे कर दराके कि उससे इस्तिफा लेने का काम करते हैं और मेरा इंद्रकाल गौतम जी जिन से जबर्दस्ती इस्तिफा लिया गया था ना उनसे एक निवेदन करना चाहता हूं आज दुरूसरी बार निवेदन कर रहा हो यह बानु प्रताप जी बैठे हैं यह ये इस महाठक को धंकी देके जो आप से इस्तिफ़ा लिया गया है ना उस महाठक को बानु पृताप जी के पास आजाएं उस महाठक को जेल भिजवाने का काम करेंगे और आपको दुबारा वापिस मंत्री नहीं मुख्य मंत्री बनवाने का काम करेंगे लेकिन आप राजें अंदरपाल गौतम जी सिरफ बानु प्रताफ जी के पास आ जाए और इन्हें वकील बना ले अपना यह ठक जेल जाएगा बाबा साहब के की प्रतिग्या लेने वालों का इस्तिफ़ा लेगा जबर्दस्ति यह यह है आज की सच्छाइग इस ठक को जेल भिज़ाएंगे बान का के स्थिफ़ा लिया है और घरजेंदरपाल गौतम जी बोल नहीं पा रहे हैं हम समझते हैं वो सब्रांत वेक्ति हैं सीधे शरीफ वेक्ति हैं उन्होंने कैसे कैसे एक एक दिन का टाओगा मंत्री के रूप में मैं समझ सकता हूं यह क्योंकि हम नहीं यह वह डाल रखी ह कर रखाये आप ठग्या करे उसपैसे को छीन रखाया वापिस look還有 गौतम जी यह उसके मंत्री थे आज तक राज인दरपाल को जीन Liter ने के बावजूत उसमें जवाब पारिय में किया दिल्ली जाएगा तो मुख्य मंत्री इनके बनने के चांस ज्यादा हो जाएंगे क्योंकि दिल्ली में शरूर कास्ट और माइनॉर्टी की जो चंसर क्या है वो 35 परशंट से भी ज्यादा तो मेरा आपसे कहना यह है कि मंत्री संत्रियों की चिंता मत करो हम है आपके अधिकारों की रक्षा करेखे कोई मंत्री शंत्री कोई MR आपका काम नहीं करेगा हम करेंगे नि advertisements करेंगे लेकिन को के कहने अपना अदमी होगा दर्दमंद होगा आपके साथ खड़ा रहेगा जो आज आपको जो धोका मिल रहा है ना के शायद यह मिल जाएगा उससे दस गुना ज्यादा जो आपका हक है इमांदार इंडिपेंडेंडेंट या किसी भी पार्टी से लड़ने वाला व्यक्ति आपको दिलाएगा अगर वो इमांदार होगा बहादूर होगा शरीफ होगा किसी अपने राजनीतिक आपका जैसे जो दोठाग है ना बड़े-बड़े और एक और पहले कॉंग्रेस पार्टी में भी बहुत सारे नेता देखें आपने कोई कुछ नहीं कर पाता था ना क्योंकि उ लोग चुनके जिताएं अपने में से अपनी अवाज से किसी के धोके किसी के कैमपेइनिंग किसी के पैसा खर्च करने से वोट नहीं देना और जो लोग पैसे दे रहे हैं उनको तो वोट बिल्कुल नहीं देना यह काशी राम जीने स्कीम सिखाई थी पैसे लो आपको इस देंगे आपके यह वोट लेके और हजारों जयदा उसने पैसे कमाते हो तो पैसे भी लो विर्यानी भी खाओ शराब का तो मैं बहुत भोर भी रोधी हूँ शराब किसी को नहीं पीनी चीए, वो एक बहुत नुक्सान दे चीए, पैसे लो, शराब भी बोलो, हम अपने आप पी लेंगे, पैसे दे दो उसके, पतले में और शराब मत पियो, वोट तो देनी नहीं है, जिसने पैसे लेने, उसको वोट तो देनी ही नहीं है, यह तो फर् अब अगर आप लोग यह काम करोगे इससे देश की जो लोगतांत्रिक व्यवस्ता है ना वो ठीक होगी अगर इंडिपेंडेंडन लोग छोटी पार्टियों के लोग जीत के जाने लगे तो उससे ये बड़ी पार्टियां जो है ना जो ठगी करते हैं इलेक्शन में टीवी ये वो सब खरीद के अभी वो एक और एक्जाम्पल आया ना के ये जो दिल्ली की जो बातावरने अच्छा कराने के लिए वो मशीन खरीदी कुछ एक साथ एक लाप की और उसके पॉलूशन की और उसके करोड़ा रुपे विज्याबन पर खर्च कर दिये ये पराली के लिए ये बड़े ये जो ठाग है यहां कर दिल्ली वाला चोटा ठग बड़ा ठग भी दिल्ली में है अभी वैज़े छोटा ठग जो है ना पूरी कोशिश कर रहा है बड़े को मात देने की आज को कितना सक्सेस्टूल होगा पता ने बड़ा ठग भी दिल्ली में छोटा ठग भी दिल्ली में और पूरे देश को ठगने की स्कीम बना रहा है और दोनों ठग देखो कितने पैसे खर्च करते अपनी वेश भूशा पर दिखने रख रकाव पर दोनों ठग बड़े ठग के पास बड़ी गाड़ी कौन जीहान वो है वो क्राइस्लर की 갈क रल्व रॉइस रहेश रोजसरा थियुकि है कंटे पास बड़ी कार बड़ी ऑर चोटे थक के पास है बड़ी लेकिन वो भी बड़ी चोटी बड़ी ऐह वह है यह वाली गौंदी ए इवाली अचिट्ट है जोटे खने छोटे ठग ने वेगन आट से ग्लॉस्टर लिए और एक में चाय पिलाते पिलाते ट्रेन से रॉल्स रॉस लिए अब देखिए दोनों की वेजभूशा बनाने पे छोटे ठग की और बड़े ठग की पहले शकल देखी थी आपने सब की एक की बड़े ठग की जो आज वाली प जबर दस चमक साथ सिरफ चमक में आई है जबर दस लशकारे मार रहे हैं दोनों के चेहरे मार रहे हैं मार रहे हैं लशकारे करोड़ा करोड़ा रुपे अब मुश्किल काम है ना मुश्किल काम था तो उतने ही पैसे लगते हैं उसको लशकारे लगाने के लिए तो दोनों करोडों करोड रुपे खर्श कर रहे हैं एक अपने देखा न आपने वेगाए और बाल ऐसे बनेमें न एक तिकवों सा इसे बैठके भी दींने बोलना चुला कर दिया कि बोलने के तरीके में भी फरक नदर आ रहा होगा आपको दोनों के बड़े ठक के भी और छोटे ठक के भी दोनों की ट्रेनिंग एक जगह से हो रही है वह महाराश्च्ट में जगह है नापकोर देखो आप और बड़े ठक की तो वीडियो भी वाइरल हो चुकी है कि किस तरीके से दस दस लोग मिलके दाड़ी का एक बाल फिट कर रहे हैं कि एक हिल नी जाना चाहिए यह आपका पैसा है जिसको यह लूट रहे हैं और A की फॉर्मूले से लूट रहे हैं आप A की फॉर्मूले से बार बार ठ़गे जा रहे हैं तो बिल्कुल भी किसी बड़ी पार्टी को वोड देने की ज़रुद निए इससे असान तो कोई राष्टा नहीं है, ना लाटी खाना है, ना गोली खाना है, ना संगर्श करना है, और यह सबसे बड़ा सुलुशन है जो बाबा साथ ने दीया, सबसे बड़ा ने देगा उसने पैसे एक तो जादा लेने हैं यह मैं इंप्रूवमेंट कर रहा हूं ठक के फ़र्म लेना कोई अगर एक अजार रुपे दे रहा है तो उसके कहना बहुत कम है दस दे अ कम से कम दूसरी वाली पार्टी वाली दो दो बड़ी ख़कों की पार्टी है ना आज क तोड़े ओदो पे थे और सब पैसा लेके भाग गए तो वो थोड़ी आज कमजोर हम रहत में लेकिन पैसे उससे भी लेने तीनों से लेने और वोट जिससे पैसा लेना है उसको नहीं देना और ज्यादा लेने पैसे एक नहीं दस अजाएं नेकोशेट होने चाहिए ना करने तो इसमें ख़गी नहीं हुए आप सबको पता है दो रहा हो कि मैं बता रहा हूं आपको और भी देंगे आपको पैसे तो ये कोई चीटिंग कर ते ना मैं यह करूंगा और करूंगा वोट दो इससे बड़ी चीटिंग कोहीं नहीं है जो वोड लेते हैं जूट बोलते अगर देखा जाए कानुनी रूप से यह सबसे बड़ी ठगी है अगर कोई एक आदमी दूसरे आदमी को चीटिंग करके लाग दो लाग दसजार बीसजार चुड़ा लेता है वो छोटी ठगी है यह जो प्रधान मंत्री बनने के लिए 15 लाग के बादे करते हैं बेरोजगारी दूर करने की बात करते हैं यह बहुत बड़ी ठगी है सबसे बड़ी ठगी है वो बोलो जो कर सकते हो जैसे अगर हम बोलेंगे हम बिजली पानी फ्री करेंगे तो करेंगे हम ट्रांस्पोर्ट फ्री करेंगे तो करेंगे और बगया चीटिंग करेंगे हम शिक्षा सब की फ्री करेंगे और यह जो प्राइविट स्कून है हम इन सब को राष्ट्रे करन क करेंगेए तबह लोग शबांगे लेकिन उसकी शुरुआत तो कहीं न कहीं से होंगी है तो आप लोग हम लोग की बात सुनके अगर तो तो इससे फाइदा हम लोग आपको धोगा नहीं देंगे अपने यहां का नमाइंधा जो आण आने वाले कॉर्परेशन के चुनाव हैं उसमें अपना आग्मी जो किसी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी से ना उसको चुने ऐसे लोगों को पुने जो बीसी कपील साथ की तरह कुर्बानिया देने को तयार हैं जो इन सब लोगों की तरह पुलिस से लड़ने को तयार हैं तो इन से दस गुनाजादा कराएंगे जो ये बड़ी बड़ी पार्टियों वाले करते हैं आपको बेवकूप बनाके जो वोट लेते हैं और हम लोग तो हर हालत में आपके साथ हैं आपको किसे भी नेता अभी नेता की जरुरत नहीं है जब तक हम लोग मौजूद हैं अजय को